मीडिया आप हैं, आप इसमें हमारी मदद करिए। ये देश के अंदर चल रहे भ्रष्टाचार का जीता जागता सबूत है।
हमारे साथी को लाइब्रेरी में कोचिंग institute और एमसीडी द्वारा मिलकर मार दिया गया। ये हत्या है और ये हत्या किया गया है, जानबूझकर किया गया है। पर हमारे साथी की हत्या हुई है।
मैं जय निवास, और जैसा कि आपके स्क्रीन पर यह क्राउड, यह भीड़ दिख रहा है, यह भीड़ मामूली नहीं है। यह भीड़ देश का भविष्य है, देश का कर्णधार है, देश का होनहार है। एक दो नहीं और पर्टिकुलर दिल्ली से नहीं, देश के तमाम राज्यों से एकत्रित एक करके ये संघ एकत्ववाद, एक यूनियन, एक समाजवाद की भीड़ है। और यह भीड़ पर्टिकुलर अपने भाग्य को निर्धारण करने के लिए देश के अलग अलग कोने से दिल्ली में आए हैं। और दिल्ली में ऐसा इंसिडेंट हो जाता है, किसी भीड़ के समूह से किसी की भाई, किसी की बहन, किसी की बेटा, किसी की बेटी वो गर्त में चले जाते हैं, पानी वाटर उसको लील लेता है और दिल्ली देखती रह जाती है। इन तीन मरने वालों के, मरने वाले नहीं कहिए, मर्डर करने वालों की दोषी कौन है, उनका न्याय कौन है? आइए यहाँ बैठे लोगों से हम जानने का प्रयास करें।
सर, इसके लिए आप लोग हमारी मदद करिए। मीडिया आप हैं, आप इसमें हमारी मदद करिए। हम मूक नहीं बैठेंगे, हम पीसफुली प्रोटेस्ट करेंगे। हमें पता है अगर हम वॉयलेंट हो गए तो हमारा प्रोटेस्ट अभी के अभी धाराशायी हो जाएगा। जो मूक वाली बात बोली, आप हमारी आवाज़ बनिए। फोर्थ पिलर तो आप ही है ना, तो आप हमारी आवाज़ बनिए।
दो टूक पूछा जाए तो आप साथियों की डिमांड क्या है जो चले गए हैं उसके एवज में?
पहली बात तो ये जवाबदेही ली जाए कि कौन जिम्मेदार है, कौन गुनहगार है, क्योंकि ये कोई घटना नहीं थी, ये कोई एक्सीडेंट नहीं था। इससे मास मर्डर जो कि एमसीडी और इस कोचिंग वाली बिल्डिंग पीछे दिखाइए इसको प्लीज। ये जो घटना हुई है ये देश के अंदर चल रहे भ्रष्टाचार का जीता जागता सबूत है। अगर ये नेता, ये कर्मचारी और ये कोचिंग वाले एक नेक्सस में आ सकते हैं भ्रष्टाचार के लिए, तो आज की प्लीज़, आज के लिए निर्दयता छोड़ के अपने सीने में जो दिल है प्लीज़ उसको धड़कने का मौका दीजिए। थोड़े जज्बाती आप भी होइए, थोड़े भावनात्मक आप भी होइए और अपने बच्चों की तरह मान के चलिए कि हम कोई दूसरे नहीं हैं, हम आपके ही परिवारजन हैं। इस तरह से सोच के हमारी बातों को सुनिए, समझिए और उस पर फिर एक्शन लीजिए।
आप लोग जो डिमांड कर रहे हैं उस परिवार के परिजन को राहत तो मिल जाएगा, लेकिन आप लोगों के डिमांड में क्या वो शामिल है कि आने वाले समय में इस तरह की घटनाओं का पुनरावृत्ति ना हो?
इसके लिए देखिए, हमसे ज़्यादा तो जो ऑफिशियल जो चेयर पे बैठे हैं वो होशियार हैं, क्योंकि वो सालों से इसी काम के लिए बने हैं। तो हमें बताने की ज़रूरत नहीं कि हमें क्या चाहिए, वो ऑलरेडी जानते हैं। बस ये है कि वो अपनी लापरवाही, अपनी नीचता और अपने आलस के कारण कार्रवाई नहीं कर रहे।
सर, आप लोग सड़क पर एक बार बैठ गए हैं, अभी ये समय आप लोगों का कीमती था, एक एक शब्द बाँचने का समय था, अब यहाँ सड़क पर बैठे हैं,
देखिए, हम लोग अपने साथी को न्याय दिलाने के लिए बैठे हैं सड़क पर, और जब तक न्याय नहीं मिलता हम लोग सड़क पर बैठे रहेंगे। हमारे साथी को लाइब्रेरी में कोचिंग institute और एमसीडी द्वारा मिलकर मार दिया गया। इसको हम लोग घटना नहीं कहेंगे सर, ये हत्या है और ये हत्या किया गया है, जानबूझकर किया गया है। पहले भी इनको वार्निंग दी गई थी, लेकिन उस वार्निंग के मतलब वजह से भी ये लोग अवेयर नहीं हुए और फाइनली ये घटना हमारे साथियों के साथ हुई। जब तक उनको न्याय नहीं मिलता तो हम यहाँ बैठे रहेंगे। और हमारी सरकार से मांग है कि जितने भी प्राइवेट लाइब्रेरियाँ हैं उसको बंद की जाए, अविलंब बंद की जाए और हम लोग के साथ, हम लोग के लिए सरकारी लाइब्रेरी खोली जाए और पूरी सुरक्षा के साथ खोली जाए। उसमें पूरा सेफ्टी का मेजर्स हो, हर एक चीज़ों पर पहलू पर ध्यान दिया जाए और उचित दाम पर खोली जाए, क्योंकि हम लोग मध्यम परिवार से आते हैं।
आपने अपनी बात की शुरुआत न्याय से करी, सबसे पहले प्रैक्टिकल न्याय की करी, लेकिन आपने किताबों में तो रोज आर्टिकल की अलग अलग धाराएं पढ़ते हैं, उसमें और प्रैक्टिकल में क्या डिफरेंस है?
जी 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 बिल्कुल, लेकिन वो ग्राउंड पर इम्प्लीमेंट नहीं है। प्रैक्टिकल में बिल्कुल ग्राउंड पर इम्प्लीमेंट नहीं है सर, बिल्कुल नहीं, टोटली करप्ट। जितने भी एमसीडी दिल्ली तो दिल्ली है वो देश की राजधानी है सर, और ये पूरा इंटरनेशनल इशू इस वक्त बन चुका है सर। ये अमेरिका से भी कल देखे थे, कुछ रिपोर्टर्स आए थे तो कि दिल्ली कि इंडिया की कैपिटल में इस प्रकार का स्टूडेंट के साथ जो हुआ घटना, ये वाकई शौक घटना है, शॉक करने वाली घटना है। तो इससे जो है पूरा मतलब वर्ल्ड जो है इससे मतलब इफेक्ट इसका पड़ता है सर।
इस घटना को थोड़ा सा हम जोड़ने का प्रयास किए तो क्या आपको पता है कि वर्ल्ड के अलग अलग कंट्रियों की हाई कमीशन, प्राइम मिनिस्टर, राष्ट्रपति, सीएम, अन्य दूतावास यहाँ से कितने करीब हैं और यह ऐसी घटनाएं घटने के बाद भी आपकी सुध लेने वाला कोई नहीं है।
जी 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 जी। देखिए, यहाँ से जो प्रधानमंत्री आवास है वो आपका लगभग 4 किलोमीटर है, 4 से 4.5 किलोमीटर लगभग है। यहाँ से जो एनडीएमसी जो मुख्यमंत्री जी का आवास है और जो भी सेंट्रल सेक्रेटरीट है या जो भी हाई कमीशन जो है वो एकदम 4 किलोमीटर के मतलब दायरे के अंदर है, ज़्यादा दूर नहीं है यहाँ से, जो कि एनडीएमसी एरिया पड़ता है नई दिल्ली। उनमें से कोई भी हाई अथॉरिटी एलजी सर को छोड़कर अभी तक हम लोग के पास नहीं आई और आश्वासन देना और सोल्यूशन तो बात की बात है, हम लोग के साथ मिलने नहीं आई। यहाँ की मेयर आई, 5 मिनट के लिए आई, चेहरा दिखाई, बातें की और चली गई। यहाँ पर मेयर को रहना चाहिए। जिस वार्ड में मेयर रहती है, दिल्ली की जो मेयर है शैली ओबरॉय, जिस वार्ड में रहती है वहां पर हमारे साथी की हत्या हुई है पटेल नगर में। पहले दिन उसकी हत्या हुई, फिर 3 दिन बाद यहाँ पर हाउस IAS study circle में हुई। तो जिस वार्ड में मेयर का वार्ड जब सुरक्षित नहीं है तो हम लोग किससे अपेक्षा करें, हम लोग कहाँ जाए? तो गृह मंत्री जो अमित शाह जी है, ये दिल्ली जो है केंद्र शासित प्रदेश है, उनके तरफ से भी कोई एक्शन नहीं लिया गया। केवल एक्शन हो रहा है सर तो कागजी कार्रवाई हो रही है, ग्राउंड पर कोई एक्शन नहीं देखने को मिल रहा अभी तक।
जिस तरह से आप किताबों में थियरी पढ़ रहे हैं, बिल्कुल प्रैक्टिकल रूप में भी, मतलब ग्राउंड स्तर पर भी वो थियरी ही पढ़ाया जा रहा है।
जी जी, प्रैक्टिकल कोई कार्रवाई आप देख लीजिए सर, पूरा इधर देख लीजिए, चारों तरफ पुलिस फोर्सेस खड़ा कर रखी है हम लोग को मतलब हटाने के लिए यहाँ से, हम लोग को यहाँ से भगाने के लिए, लेकिन हम लोग भागेंगे नहीं। हमारे साथी की जान गई है आज, कल हमारी जान जाएगी सर।
तो फिर कौन आएगा? इसलिए हम लोग को लड़ना पड़ेगा और जब तक न्याय नहीं मिलता अनिश्चित काल तक हम लोग बैठेंगे यहाँ। और अब तो हम लोग ने भूख हड़ताल भी चालू कर दिया है, आप दिखा सकते हैं इधर हमने भूख हड़ताल भी चालू कर दी है और जरूरत पड़ेगी तो हम सारे मिलकर जितने एस्पायरेंट्स यहाँ पे भूख हड़ताल करेंगे और उसका खामियाजा जो सरकार को भुगतना पड़ेगा। एलजी और मेयर आए थे, दोनों में मतलब मेयर आई थी तो केवल आश्वासन दी, मतलब कोई कार्रवाई नहीं हुआ अभी तक, कार्रवाई केवल कागजी हुआ है। और जो एलजी सर आए थे तो उन्होंने बोला था कि आपकी समस्या जल्द निवारण किया जाएगा और ये क्या क्या वो चले गए।
सर, ये प्रैक्टिकली मैं पूछ रहा हूँ कि जो आप लोग बैठे हैं सब अलग अलग प्रदेश से, अलग अलग फैमिली से हैं, एक दूसरे से कोई कहेंगे रिलेशन नहीं है, लेकिन यहाँ जो बैठे हैं
यही एक बुक है, पॉलिटी में चलता है, जिससे अपना देश चलता है। पढ़ा तो दिया मास्टर लोग, फॉलो नहीं करवा पा रहा है। जानते सब है, सबको पता है क्या हो रहा है, किसका कौन जिम्मेदार है, कौन क्या कर रहा है, नहीं कर रहा है। कोई भी अपना रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठाने के लिए नहीं सामने आ रहा है। हम लोग यहाँ 3 दिन से बैठे हुए हैं, आप देख रहे होंगे बैरिकेड उधर भी इधर भी धीरे धीरे क्लोज करते जा रहे हैं, भीड़ कम करते जा रहे हैं। और आपने पूरा स्टेट का अलग अलग थे ना, हम लोग अलग अलग स्टेट से भले ही हो, पर हम लोग तो एक ब्रदरहुड फ्रेटर्निटी के तौर पे यहाँ पे है ना सब। आज वो सिस्टम पे रख के सोच रहे हैं कि इन लोग की आवाज को दबा देंगे, उनको सोचना चाहिए था कि वो भी कभी इन्हीं गलियों से बाहर निकले हैं और आज वो बैरिकेड के उस तरफ है, तो जरूर एक दिन हम लोग उस बैरिकेड की तरफ होंगे और उससे बेटर जस्टिस देने का कोशिश करेंगे। ये बुक, ये जितने भी UPSC एस्पायरेंट हैं हमारे, पता है सबको ये बुक कितना इंपॉर्टेंट है पॉलिटी के लिए, सारे लोग लमसम पढ़ते हैं, लेकिन क्या फायदा सर, थ्योरी पढ़ के क्या फायदा, सब फंडामेंटल राइट इसी के अंदर है। 19 क्लॉज 1A सब बोला है ना, freedom of speech and expression यहाँ हो रहा है। बस यही भैया प्रैक्टिकल के यही बैठे हैं, यही मास्टर साहब सिखाया बैठो शांतिपूर्वक, इसीलिए बैठे हैं। तक हम लोग को जस्टिस ना मिल जाए हम लोग यहीं बैठे हुए मिलेंगे। सरकार को हम लोग से कोई मतलब है?
भूल जाए,
कोई मतलब नहीं है, उसको अपना काम करना है। सरकार को लेना देना रहता तो यहाँ नजर आ गया रहता अभी तक में वो लोग, उसको कोई मतलब नहीं हम लोगों से। हम लोग इतना पैसा खर्च करके गांव गांव से आते हैं यहाँ, माँ बाप किस तरह पैसा भेजता है, यहाँ पहुँचे हैं, इतना दिक्कत होता है, किसी को कोई खबर है?
यहाँ से
कोई खबर नहीं है। पकड़ तो लिए सर, पता तो उनको सबको है क्या हो रहा है नहीं हो रहा है, बस वो लोग आना नहीं चाह रहे। खबर तो सबको है कि इस old rajendra nagar में यहाँ हो क्या रहा है, लेकिन सब अपना अपना,
रोटी सेक रहे हैं।
हाँ जी जी जी, रोटी सेक रहे हैं। खैर हिलेंगे नहीं यहाँ से।
मैंने नहीं, यहाँ के साथियों ने पीड़ित इमोशनल जो दर्द उठा पा रहे हैं उन लोगों ने एक एक करके बयां किया और नहीं बयां कर पाया उसे आप कमेंट सेक्शन में जाइए और बताइए सच क्या है। क्या इनको 1 से 5 करोड़ का मुआवजा मिल जाने के बाद क्या यह आप विश्वास दिलाएंगे कि ऐसी घटना की पुनरावृत्ति दोबारा नहीं होगी? क्या सरकार इसकी जवाबदेही है कि ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति नहीं होगी जो देश का भविष्य बनने वाले हैं? अगर सरकार जवाबदेही नहीं है तो इस पर, इन बिल्डिंगों पर, ऐसे दिल्ली के तमाम बिल्डिंगों पर और सिविक के हर डिपार्टमेंट पर, दिल्ली सरकार के हर विभाग पर, रिलेटेड हर विभाग पे कार्रवाई क्यों ना होनी चाहिए? संबंधित लोगों को कानूनन फांसी तक क्यों ना पहुंचाया जाना चाहिए? क्या ये क्रिमिनल थे जो मारे गए, जिसे पानी ने लील लिया, जिसे घटना या घटना कहा जा रहा है जो हत्या में परिवर्तित होना चाहिए? इसकी जवाबदेही आपको भी तय करनी है और समाज की मुख्य धारा में आपको भी आना है। तब तक के लिए जय निवास का जय।